नमस्कार Sathio, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बम्बू से बने products के बारे में, यानी बांस से कौन-कौन से products बनाए जा सकते हैं और उसको बिजनेस उसमें क्या है, कैसे कर सकते हैं, पूरी डिटेल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। ये वीडियो हम इसलिए आज लेकर आया कि इसकी जो शुरुआत एकदम छोटे पैसे से करके आप जितना बड़ा सोच सकते हैं उतनी बड़ी कंपनी इसको बना सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल इस वीडियो के माध्यम से आज हम समझने वाले हैं। ये भी समझेंगे कि कितना का इन्वेस्टमेंट चाहिए, कौन-कौन से सेक्टर्स में हमें जाने चाहिए, कौन-कौन से प्रोडक्ट बनाने चाहिए, इसका फ्यूचर स्कोप क्या है, कौन से मार्केट लीडर्स कंपनीज अभी इंडिया में हैं और बाहर का क्या स्कोप है, सब चीज़ इस वीडियो के माध्यम से हम समझने वाले हैं। तो मैं नीरज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं किसान हाई पावर यूट्यूब चैनल में। अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो भैया कर लो यार, ये एक से एक कमाल के वीडियो इस चैनल पे आपको आ रहे हैं। खेती के नए नए तरीके, नए नए इनकम प्रूफ वाले आपको खेती के आइडियाज़ बता रहा हूँ। कम पैसे में छोटे छोटे जो कौन कौन से बिजनेस आप कर सकते हैं, क्या क्या डिटेल है, कौन से ट्रेंडिंग बिजनेस चल रहे हैं, कौन से बिजनेस में आपको जाना चाहिए, उसका स्कोप के एक एक चीज़ हर बिजनेस के बारे में वीडियोज़ लेकर आ रहा हूँ इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब तो भाई कर ही लो। देखिए, एक चीज़ मैं इसमें बात करना चाहूँगा, जो, जो शुरुआत करना चाहूँगा इस वीडियो का, कि कुछ साल पहले तक इंडिया में बांस की कटाई पे पूरा का पूरा प्रतिबंध था। मतलब बांस की अगर कोई कटाई करता है तो इलीगल था, लेकिन बीते हुए दो चार सालों से ये लीगल हो गया है, जिसकी वजह से प्लास्टिक का अल्टरनेट अब लोगों को बांस में वो फ्यूचर दिखने लगा है, क्योंकि बांस सबसे कम समय में ज़्यादा ग्रोथ होता है। बांस लगभग हर मौसम में, हर मिट्टी में इसकी खेती हो सकती है और एक बार प्लांटेशन करके उसको अच्छे से मेंटेन किया जाए तो 100 साल तक भी हार्वेस्टिंग किया जा सकता है। और बांस ही एक ऐसा खेती है जिसमें अगर खाद आप कम भी देते हैं या नहीं भी देते हैं कुछ साल के बाद, तो आप अपने आप इसके जो पत्ते होते हैं वही खाद बन के खुद के कंपोस्ट में तब्दील हो जाते हैं, जो बांस के लिए काफ़ी होता है। तो ये मतलब जीरो इन्वेस्टमेंट बिजनेस है और प्रोडक्शन बार-बार आने की वजह से प्लास्टिक के अल्टरनेट लोग बांस के बनाए हुए चीज़ों का इस्तेमाल करने लगे हैं। इंडिया के साथ साथ विदेश में भी इसका फ्यूचर बहुत ही तेज होते जा रहा है। इस वीडियो का जो मेन फोकस था कि आज हम बात करने वाले हैं कि आप जो भी राज्य से बिलोंग करते हैं, जो भी सिटी के आसपास का आपका घर है, वहाँ पे जो अगर bans ki kheti होती है कम या ज़्यादा, उससे भी आप बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। तो कौन से सेगमेंट्स में आपको जानी चाहिए, देखिए इस वीडियो के माध्यम से मैंने पांच सेक्टर्स कवर करने की कोशिश की है जो सबसे ज़्यादा डिमांड है। तो पांच सेक्टर में बात करूंगा, उस पांच सेक्टर में कौन-कौन से प्रोडक्ट आप शुरुआती दौर में फोकस कर सकते हैं, बाकी आप उसको आगे लेके जाना चाहें तो सब चीज़ों एक साथ भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें घर में इस्तेमाल होने वाले कौन-कौन से बांस के प्रोडक्ट हो सकते हैं जो आप बना के मुनाफा कमा सकते हैं, जैसे कि बांस के चटाई आजकल बन रही है, बांस के जो छत के रूफिंग आते हैं वो बनाए जा रहे हैं, बांस के ज़मीन के जो फ्लोरिंग होते हैं वो बनाए जा रहे हैं, बांस का प्लाईवुड आजकल बनाया जा रहा है, बांस का पर्दा हो गया, बांस के अब जंगले और दरवाजे भी बनाए जा रहे हैं। साथ साथ बांस के जो बाथ टब होते हैं नहाने वाले, वो तो आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग चल रहा है। जी हाँ, सही बता रहा हूँ। आजकल छोटे छोटे गांव में भी छोटे छोटे किसान भी या छोटे छोटे जो फैमिली वाले लोग हैं वो भी बांस के बनाए हुए बाथ टब है वो भी खरीद रहे हैं। ये ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है। इसमें खासियत ये है कि ये सबसे सस्ते में भी हो जा रहे हैं और एक जगह से दूसरे जगह भी ले जा सकते हैं। तो बांस के बाथ टब भी बहुत ही ज़्यादा अभी फैशनेबल की तरफ चल रहा है। वहीं दूसरी तरफ अगर किचन सेगमेंट में बात करोगे, किचन के कौन-कौन से प्रोडक्ट बांस से बनाए जाते हैं, तो बांस के बर्तन काफ़ी बहुत अलग-अलग तरह के बर्तन फेमस है बांस के लिए। वहीं जो दूसरा प्रोडक्ट है जो कचौरी हो गया, कचौरी या प्लेट्स जो आते हैं बांस, वो सब फेमस है। साथ ही साथ जिसपे सब्जी काटे जाते हैं कटिंग बोर्ड्स, वो भी हो गया, लंच बॉक्स हो गया या चम्मच हो गया, फॉक्स हो गया, ये सब बहुत सारे आइटम हैं जो किचन में बांस के बनाए जाते हैं। तो आप किचन को भी फोकस कर सकते हैं कि किचन में इस्तेमाल किए जाने वाले बांस के प्रोडक्ट को आप बना के सेल करें। वहीं अगर तीसरे नंबर पर्सनल यूज़ की बात करें तो बांस के बनाए जाने वाले सामान में आप चप्पल हो गया, वो भी आजकल बांस से बनाए जा रहे हैं। हेलमेट हो गया, हेलमेट के जो ऊपर कवर होते हैं वो भी बना के बनाए जा रहे हैं पर्सनल इसमें। कपड़े में बात करें तो टॉवेल्स हो गया, ऐसे बहुत गंजी हो गया, बहुत सारे कपड़े आजकल बांस से बनाए जा रहे हैं। रेजर का जो हैंडल होता है वो भी बांस से बन रहा है। वाटर बोतल हो गया, एक से एक वाटर बोतल अब बांस के बनाए जा रहे हैं। साथ ही साथ जो कंघी होता है, कंघी भी अब बांस से बनाए जा रहे हैं। बरस, बरस भी बनाए जा रहे हैं, वो नाम है ना कंपनी का बम्बू इंडिया जो पुणे की है, वो बांस का आपको बता दूं जानकारी के लिए कि एक दिन में पचास हजार बांस के बरस बना के सेल कर रही है। तो इतना बड़ा बांस का मार्केट है, क्योंकि इसमें मेन जो चीज़ है ना कि लोग थोड़ा ऑर्गेनिक होते जा रहे हैं कि भैया थोड़ा नेचुरल चाहिए, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट चाहिए, उस टाइप में आप बांस का बरस लोग बना के सेल करिए। एक दिन में पचास हज़ार, सोच सकते हो कितनी बड़ी कंपनी बन गई है। तो आप रिसर्च करिए, जाके भी चेक करिए। अब चलिए अगले सेगमेंट की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगर आपका जो घर है या ऑफिस आप बनाना चाहते हैं किसी बड़े शहर के आसपास, तो कॉर्पोरेट ऑफिसेज में भी बांस के प्रोडक्ट को सप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि बांस के माउस के ऊपर के कवर आप बना सकते हैं, कीबोर्ड्स के जो बटन होते हैं वो भी बांस से आजकल बनाए जा रहे हैं, हेडफोन्स के ऊपर वाले जो कर्व होते हैं वो भी बांस से बन रहा है, स्पीकर्स हो गया, और बांस के पेपर और टिश्यू पेपर भी बांस के बनाए जा रहे हैं। तो अगर ऑफिस वर्टिकल को आपको टाइड अप करना है या उस एरिया में जाना है तो ये सब प्रोडक्ट से मिलते जुलते चीज़ों के बारे में भी आप सोच सकते हैं। अगले पांचवें और आखिरी नंबर प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं जो कहीं ना कहीं खाने पीने से रहा है, जिसमें बांस के कौन कौन से प्रोडक्ट है जो खाने पीने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं फूड इंडस्ट्री में। उदाहरण के तौर पे बांस के वाइन बनाए जा रहे हैं। जी हाँ, बांस के वाइन बनाए जाते हैं, बियर हो गया, बांस के सब्जी बनाए जा रहे हैं, बांस के अचार बनाए जा रहे हैं, विनेगर बनाया जा रहा है, बांस के चाय पत्ती, ये तो शायद आपने सुना ही होगा, बांस के चाय पत्ती। तो ये मैंने पांच सेगमेंट बताया। पांच सेगमेंट को आप सोच सकते हैं कि किसी एक से अगर आप शुरुआत करना चाहते हैं तो इसमें से कोई एक सेक्टर से शुरुआत करिए, एक बार टेस्ट करिए कि आपके एरिया में कौन से प्रोडक्ट ज़्यादा चलते हैं, साथ ही साथ आप कितना इन्वेस्टमेंट शुरुआत कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इसमें से आप कोई भी प्रोडक्ट शुरुआत करते हैं, मिनिमम तीस पचास हज़ार से लेके एक लाख दो लाख, या आप जितना लगाना चाहें, आपके पास जितना इनिशियल कॉस्ट है उसके हिसाब से आप बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। एक दो प्रोडक्ट भी बना के उसको धीरे धीरे सेल करके जो भी वहाँ से रेवेन्यू आएगा उस पर वर्क करके अपने बिजनेस को और बड़ा कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर ऑनलाइन में भी जा सकते हैं, एक बार जब आपका प्रोडक्ट रेडी हो गया तो होलसेल में भी संपर्क कर सकते हैं, बहुत सारे चैनल्स पार्टनर्स हैं, या फिर ऑनलाइन में भी सेल करके यहाँ से मुनाफा आप कमा सकते हैं। एरिया की बात करें तो एवरेज आप अगर आपके पास एक हज़ार से दो हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है शुरुआती समय में, तो वहाँ से भी आप इस धंधे की शुरुआत कर सकते हैं। साथियों देखिए, ये एक धंधा आप इसको हल्के में मत लीजिए, बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है बांस का। आप एक बार रिसर्च इस पे आके करिए, आप इसमें यूट्यूब पे जाके देखिए बांस के प्रोडक्ट्स कौन-कौन से हैं, बांस के क्या-क्या बनाए जा रहे हैं, कैसे सेल किए जा रहे हैं, गूगल पे जाके चेक करिए। बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है और इसमें खासियत ये है कि ये कोई भी कर सकता है। अगर थोड़े से टेक्निकल स्किल्स हो, थोड़े से मैनेज करें चीज़ों को, तो कोई ज़रूरी नहीं है शहर के आसपास ही आपका ऑफिस हो, आप गाँव में भी रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, वहाँ से बांस के प्रोडक्ट्स बना के सेल आउट भी कर सकते हैं और बहुत बड़ा धंधा है। अगर आपके पास ज़्यादा प्रोडक्शन होता है तो एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, कि क्योंकि ये जो धंधा है एवरग्रीन है, ऐसा नहीं है कि सीजन में चलेगा ऑफ सीजन में बंद बंद हो जाएगा। ये सालों भर एक सामान से बढ़ने वाला बिजनेस है, गिफ्टिंग सेगमेंट्स भी है, मैं आपको बता दिया। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। काफ़ी कमाल की जानकारी मैंने इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया था। तो यार एक लाइक तो बनता है इस आ, कमाल के जानकारी के लिए। और फिर ऐसे ही और भी कमाल की जानकारी आने वाली है, नए नए business ideas आपको इस चैनल पे आने वाले समय में बहुत ही जल्दी जल्दी मिलने वाले हैं, तो सब्सक्राइब तो कर ही लो यार। चलो Sathio, जल्द मिलेंगे हम एक और कमाल के वीडियो में, तब तक ले दीजिए इजाज़त, नमस्कार।